हम आपको एक ऐसे जादूई पौधे के बारे बताने जा रहे हैं, जिससे मैलाई अपनी सारी बिमारियों से छुटकारा पा सकती हैं। एक मैला को एक पुरुष की तुलना में उसके जीवनकार में अधिक बिमारियों का सामना करना पड़ता है। मैलाओं को लगबग हर महीने कुछ ना कुछ परिशानी होती है। फिर चाहे उनके शरीर पर दाने हो या उनकी मासिक धर्म की समस्या। मैलाओं को पुरुष की तुलना में अधिक जोडों में दर्थ वे शरीर के अन्य भागों में दर्थ की समस्या का सामना करना होता है। कुछ रोग तो मैलाओं को ऐसे भी होते हैं कि वो हर किसी से उसके बारे में खुल कर बात भी नहीं कर सकती। और अपने रोग के साथ ही उन्हें घर का सारा काम भी करना होता है। ऐसे में अगर हम आपको बता दे एक ऐसे पौधे के बारे में जो मैलाओं के सबी रोगों का काल है। जिसके मात्रा सेवन भर से मैलाओं के सबी रोग अपने आप ठीक होने लगते हैं। यह एक ऐसा पौधा है जिसको मैलाओं को हर रोग का काल होता है। इसको इस्तमाल करके मैलाओं के सौ से जादा बिमारियों से छुटकारा पया जाता है। यह पौधा हर किसी के घर में मिल सकता है। जी हां हम बात कर रहे हैं अपामार के पौधे की जिसे हम बर्चता भी कहते हैं तो चलिए जान लेते हैं अपामार के फाइदे आपके बुखार को ठीक करें किसी भी तरह का बुखार क्यों नहों तो आपको कोई और दवाईया लेने की ज़रूरत नहीं है इस पौदे का रस निकालें और इसका सेवन शेहत के साथ करें ऐसा करने से कुछी समय में आपको इस समस्या से चुटकारा मिल जाएगा रतौंदी में लाबडायक रतौंदी रोग में ये पौदा बहुत ही लाबडायक होता है इसके उप्योक से सर्फ तीन ही दिन में रतौंदी से चुटकारा पाया जा सकता है इसके लिए इस पौदे के पाउडर को 6 ग्राम की मात्रा में रात को पानी के साथ लें इसका तीन दिनों तक सेवन करें ये बिमारी बिलकुल ठीक हो जाएगी पेट फूलने की समस्या ये समस्या होने पर इस पौदे का सेवन करने से बहुत ही जल्दी फायदा दिखने को मिलता है इसलिए पेट के रोगी को इसका सेवन जरूर करना चाहिए तवचा के रोग दूर करें अगर आपको किसी भी प्रकार की त्वचा के रोग हो तो आपके लिए ये पौधा बहुत अच्छा साबित हो सकता है। इस पौधे के पानी को उबाल कर उस उबले हुए पानी को रोगी पूवी त्वचा पर लगाएं तो त्वचा के सारे रोग कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना कि कैसे अपामार का पौधा मैलाओं की हर बिमारी का इलाज कर सकता है। तो हैना ये एक जादोई पौधा। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए थाकि आपको हमारी लीटिस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन डेली मिल सके। थैंक्स वर वाचिंग दिस वीडियो। तिल दन स्टे हल्दी और स्टे ब्यूतिफुल विजिए।